हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. तो यहाँ पर आपके Computer या laptop में फॉन्ट्स आपको बहुत छोटे दिख रहे होंगे। हो सकता है आपने फॉन्ट को चेंज किया होगा रजिस्ट्री एडिटर की मदद से, तो आपको ये प्रॉब्लम आई होगी। देखिए यहाँ पर जैसे ही मैं रन ओपन करता हूँ तो आप देखिए रन के फॉन्ट कितने छोटे दिख रहे हैं, यहाँ पर पढ़ने में भी नहीं आ रहे हैं। और उसी तरीके से अगर मैं control panel में कुछ ओपन करता हूँ तो वहाँ पर भी फॉन्ट बहुत छोटे आ रहे हैं, या file explorer में भी फॉन्ट आपको छोटे दिखाई दे रहे हैं। तो इसे हम रजिस्ट्री एडिटर की मदद से सही करेंगे। कैसे सही करेंगे चलिए देखते हैं। तो इसके लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, आपको वो लिंक ओपन करनी है। जब आप लिंक ओपन करेंगे तो आपको इस तरीके से दिखाई देगा, इसे आपको सेव करना है। वो लिंक किस तरीके की होगी मैं आपको बता देता हूं, यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं। वो लिंक डाउनलोड करने के बाद आप लिंक डाउनलोड करने के बाद जब आप ओपन करेंगे फाइल तो आपको एक अल्जीरियन दिखेगी और एक रिस्टोर डिफॉल्ट फॉन्ट। तो आपको इस वाले को ओपन करना है, इस पर डबल क्लिक करेंगे तो इसे ओपन करना है। जैसे आप उसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगी, ठीक है, इस तरीके से ओपन हो जाएगी। इसके बाद आपको फाइल पे क्लिक करना है और सेव एज पे क्लिक करना है, ठीक है। सेव एज पे क्लिक करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं रिस्टोर डिफॉल्ट फॉन्ट, फॉन्ट आप इसे डेस्कटॉप पे ही रखिए, ठीक है, यहाँ पर इसे डेस्कटॉप पे रखिएगा, डेस्कटॉप पे सेलेक्ट कर ले। इसके बाद यह इसके आगे एक चीज लगाना है, dot R E G, dot reg लगाएं और इसे सेव कर लें, ठीक है। सेव पे क्लिक करके सेव कर लें। सेव कर लेंगे तो डेस्कटॉप में आपको रिस्टोर डिफॉल्ट का ये मिल जाएगा। इस पे आपको डबल क्लिक करना है, यस करना है और इस तरीके से आपको कंटिन्यू करने बोलेगा तो आप यहां पर भी यस करें और सक्सेसफुली आपकी रजिस्ट्री चेंज हो गई है, आपकी फॉन्ट नॉर्मल हो गई है। यहां पर अगर अभी नहीं होती है तो आप एक बार अपने Computer को रीस्टार्ट जरूर कर ले, बंद करके चालू जरूर कर ले, यहां से रीस्टार्ट जरूर कर ले, ठीक है। और उसके बाद आप रीस्टार्ट करके ऑन करेंगे तो आप कोई भी चीज ओपन कीजिए, चाहे रन ओपन कीजिए या control panel ओपन कीजिए, इस तरीके से आपके फॉन्ट सही हो जाएंगे। उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। Bye bye.